बात करने जा रहे हैं कि पीलिया को कैसे ठीक करें घर पे रख के। तो समय रहते अगर इसका इलाज ठीक से नहीं किया गया तो ये बढ़ते बढ़ते इसके लक्षण क्या होते हैं। पीलिया के लक्षण में भूख ना लगना, बुखार जैसा शरीर में बुखार की स्थिति आना, देह में अकड़न होना, भूख ना लगना। तो मौसम बदलते ही कई बीमारियां दस्तक देती है। मौसम यूँ तो मौसम बदलते हैं, बरसात का मौसम जब आते हैं तो ठंडक तो हमें आराम तो मिलता है, इसमें बहुत सारी बीमारियां भी उत्पन्न होती है। ऐसे में पीलिया का जो रोग है इसमें आंखों में पीले पीले हो जाएंगे, शरीर पीला पड़ने लगता है और पेशाब का जो कलर होता है वो पीला हो जाता है। तो पीलिया के लिए पीलिया को कैसे ठीक करें, तो आज मैं इसी विषय में बात करेंगे। पीलिया को हम लोग जड़ से आज ठीक करेंगे। तो आप भूख ना लगना, सबसे पहले आपको क्या काम करना है, बदलते ही एक गिलास नॉर्मल पानी ले लेना है।
लिए तो मौसम
कुएं का हो तो और ज़्यादा अच्छा हो, या नल का या चापाकल का हो तो ज़्यादा अच्छा हो। फ्रिज का पानी एकदम बिल्कुल ना होना चाहिए। नल का पानी हो शुद्ध, उसको सूती कपड़े से अच्छी तरह से छान लें, बिल्कुल अच्छी तरह से छान लें। और शीशे का ही गिलास हो या मिट्टी के बर्तन हो, मिट्टी के घड़ा होते हैं ना, मिट्टी के घड़े या कोई बर्तन हो, तो उसमें आप एक गिलास पानी ले सकते हैं। और इसके साथ आपको क्या करना है, इसके साथ ये जो देख रहे हैं ना, ये पत्ते हैं ना, जो ये पत्ते हैं मेहंदी के पत्ते हैं, मेहंदी के पत्ते इस तरह आपको दो डोंगी इस तरह से छोटे छोटे दो डोंगी इस तरह दो डोंगी आपको ले लेना है। दोनों डोंगी को इसके पत्ते बारीक से तोड़ लेना है। इसके एक एक पत्ते को इस तरह बारीक से तोड़ लेना है। तोड़ने के बाद इनको अच्छी तरह से पानी में धो लेना है। ऐसे पानी में धो लेना है इसमें जो डस्ट वगैरह या कुछ भी हो तो वो निकल जाए। और इनको थोड़ा देर 2 मिनट के लिए रख दें। जब ये पूरी तरह से सूख जाए तो इनको क्या करना है, कम से कम 10 से 12 पत्ते होने चाहिए। ये दो डोंगी कम से कम 10 से 12 पत्ते होने चाहिए। रात में सोने से पहले इसको पत्ते को पानी में डाल दें। पानी में डालने के बाद इसे कोई भी चीज़ से ढक दें। मिट्टी के बर्तन में हो तो ज़्यादा अच्छा हो, शीशे का गिलास होना चाहिए, अन्यथा दूसरा कोई सा भी स्टील का हो तो ठीक है, लेकिन अल्युमिनियम या किसी और भी वस्तु का नहीं होना चाहिए। स्टील या शीशे का हो या मिट्टी के बर्तन में सबसे ज़्यादा उत्तम है।
तो इस तरह पत्ते को आप बिल्कुल बारीक तोड़ लेंगे, कम से कम 10 से 12 पत्ते होना चाहिए। और 10 से 12 पत्ते को तोड़कर आपको पानी में डालकर छोड़ देना है, रात भर छोड़ देना है। सुबह जैसी आप बिस्तर से उठें तो सबसे पहला आपको क्या काम करना है, पानी को अच्छी तरह से छान लेना है ताकि कुछ अगर डस्ट हो तो वो शरीर में ना जाए। पानी को अच्छी तरह से छान लें सूती कपड़े के मदद से, और उसको जैसे आप चाय पीते हैं ना, चाय अगर पीते हैं, जैसे चाय पीते हैं तो आपको धीरे धीरे, मतलब पानी का क्वांटिटी इतना ही होना चाहिए, कम से कम 300 ml पानी होना चाहिए या 250 ml पानी होना चाहिए। इतना बड़ा गिलास में आप इसको ढक के रात में छोड़ दें। सुबह जैसी आप बिस्तर से उठे बिना कुल्ला किए हुए आपको ये लेना है सुबह सुबह। बस 3 दिन में पीलिया बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। ये मेरा खुद का आजमाया हुआ, मैंने अपने चचेरे भाई को इसी से ठीक किया, तब मैं इस वीडियो को आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। लोग बहुत सारी बातें बोल देते हैं, यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे चीज़ है जो आपको बोलेंगे कि पीलिया 2 मिनट में ठीक हो जाएगा, ऐसी बात नहीं है। ये जो है ना, ये बिल्कुल पावरफुल है। बताने के लिए मैं और भी कई तरीके बता सकता था, जैसे मुलेठी हो गया, तो इन सब में उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है। ये जो है ना, ये बिल्कुल तुरंत राहत देता है, फर्स्ट दिन से ही राहत है। अब आपको खाना क्या है, खाने में सबसे ज़्यादा परहेज ये करना है कि तेल और मसाले का जो चीज़ है उसको कम से कम इस्तेमाल करें। ध्यान रखें, नेनुआ का सब्जी इस्तेमाल करें, रोटी इस्तेमाल करें। रोटी ज़्यादा से ज़्यादा ना खाएं। अगर आप 4 रोटी खाते हैं तो कम से कम 2 ही रोटी खाएं, उससे ज़्यादा ना खाएं। और फिर आपको अगर भूख जैसा लगे तो मतलब डिस्टेंस बना के खा लें। इसको लेने के बाद आपको कम से कम 2 घंटे डिस्टेंस रखना है। सुबह आप ले लें, जैसे बिस्तर से उठे सुबह सिप सिप कर मुंह चाय के समान धीरे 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 पीना है। पीने के उपरांत कम से कम 2 से 2.5 घंटा डिस्टेंस हो, तभी ये बहुत ज़्यादा फायदा करेगा। पहले ही दिन से आपको आराम मिलना चालू हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। जुड़े रहे हमारे all in one channel 36 से। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, बेल आइकन का घंटू जरूर से जरूर बता देना। पीलिया में आपको क्या राहत मिला कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। लेकिन इस नुस्खा को ज़रूर से ज़रूर आप इस्तेमाल कीजिएगा, आपको फ़ायदा ज़रूर पहुंचाएगा। ये मेरा गारंटेड इलाज है। धन्यवाद दोस्तों।